कि जो independent विधायकों ने हाई कोट में याचिका दायर की थी कि हमारे resignation को accept किया जाए और उन resignation को हाई कोट ही accept कर ले ना कि क्योंकि speaker accept नहीं कर रहे हैं उस याचिका पर आज उच नयायले ने अपना फैसला सुनाया नयायले एक प्रशन कि जो याचिका करता हूं कि नयायले से गुहार थी प्रेयर थी कि हमारे resignation उच नयायले ही स्विकार कर ले उस प्रेयर को हाई कोट ने रिजेक्ट कर दिया ह है उन्होंने कहा है कि हाई कोट इस प्रेयर को स्विकार नहीं कर सकता है प्रंतु दूसरी तरफ उच नयायले में एक डैसेंटिंग व्यू आया है दोनों माननिया नयाय धीशों में डैसेंटिंग हिंदी के मीडिया के लिए कि उन दोनों का एक विविन व्यू विचार को कब स्विकार करें कितनी जल्दी स्विकार करें और कैसे स्विकार करें तो जो माननिय मुख्य नयाय धीश का व्यू है उन्होंने अपने फैसले में जो नयायले में सुनाया क्योंकि फैसला भी अप्लोड नहीं हुआ है प्रंतु उन्होंने अपने फैसले में ये सुनाय है नियालेग में कि माननिय स्पीकर का जो पद है जो पोस्ट है वो बहुत उच दर्जे की संभेदानिक पद है क्योंकि एक संभेदानिक पद है तो हाई कोट किसी भी परकार से संभेदानिक संस्था को ये निर्देश नहीं दे सकता कि इन स्पीकर इन मामलों पर फैसला कैसे ले प्रन्तु मान्य नियादिश जो उतना दुआ रिवाल जी का मत्थ है जो नियाले में एक्स्प्रेस किया गया कि क्योंकि हाई कोट 226 में जुडिशल रिव्यू कर रहा है जिसमें स्पीकर दौरा रेजिगनेशन सिकार ना करने के मामले को चुनोती देगी है तो यद्यपी हाई कोट एक्सेप्ट नहीं करेगा रेजिगनेशन ये पावर सिर्फ मानने स्पीकर साब के पास है प्रंतु हाई कोट स्पीकर को यह डैरेक्शन दे सकता है कि वो इस मामले का जल्द निप्टारा करे या within two weeks निप्टारा करे उन्होंने दो शब्ता कर शब्दों का इस्तिमाल किया है कि वह दो सप्ताते हमें निप्टारा करे तो जब भी ऐसी शासनिक सर्फ पर मानने मुख्य न्याइदीश रखेंगे और वो तीसरा न्याइदीश उस मामले की पुने सुनवाई करेंगे उस सुनवाई के पश्चाथ जो भी फैसला मानने तीसरे न्याइदीश देंगे वो फैसला अंतिम फैसला होगा क्या वो फर्ड बैंच को रेफर question डिमानिय डिवीजन बेंच ने बना दिया है और वो प्रशन जो निया तीसरे निया अधीश के स्वक्ष जाएगा वो यही प्रशन है वेदर हाई court can direct the speaker to decide the issue in a particular manner और in a particular time वो issue court ने बना दिया है अब third judge उनी पर ही अपना मत प्रकट करेंगे प्रंतु नियाले में यह precedence है यह ऐसे प्रक्रिया रहती है क्योंकि थर्ड जज ने उस case को कभी नहीं सुना है तो जब उन्होंने कभी उस case को नहीं सुना तो उन्हें पूरे case को ने सेरे से सुनना पड़ेगा और सुनकर ही फैसला किया जा सकेगा तो यह एक practice है कि वो पूरे तरह से reopen होगा केस ऐसे मामनों सर पहले भी ऐसले आया है तो क्या उनका भी हवाला दिये गया है देखिए अभी मैंने जजज्मेंट पूरी तरह नहीं पड़ी है लेकिन जो मोटी मोटी जजज्मेंट मुझे ग्यात हुआ है जो नयाले में बताया गया है माननी मुख्य नयाइदीश ने अपने फैसले में दो बातों पर बहुत प्रकाश डाला है एक की स्पीकर का जो पद है वो बहुत उन्चा सम्मेदानिक पद है हाईस्ट एस्टीम में रखा जाता है उस पद को इस कारण इस गर्मा में पाद को हाई को डिरेक्शन नहीं दे सकता है उन्होंने ये बहुत स् अपलोड होगी वो जनता की निरीक्शन के लिए उनकी पढ़ाई के लिए वह वैब साइट हिमाचल हाई कोड पर अवेलेबल रही अगली तारीक क्या कोई मुकरर होगी ने इसमें अभी ये जो मामला है प्रशाशनिक स्थर पर एड्मिस्ट्रेटिव साइट पर मानने मु क्या अब स्पीकर के पाद जो याजिकाएं है और डिडी है क्या उन पे तो उनकी उत्तु सुनवाई कर सकता है इसका कोई उनकी सुनवाई पर तो कोई असर नहीं पड़े देखिए ये बहुत संबेधानिक रूप से इन इंडिपेंडेंट अमेलेज ने इस मामले को पची इस दिन हाइक कोट में वह डेट लगी उसी दिन की डेट उन्होंने पहले ही फिक्स की थी कि आप अपना जवाब दे रelin थीटि से पेले और ने उनकी जब сसकान को अब इ जो नब यहां कि जब दो संबेधानिक संस्थाओं में मामला चल रहा हो तो ये उचित होता है कि एक संबेधानिक संस्था उस पर पूरण रूप से अपना विचार प्रकत कर ले ताकि जो दूसरी संबेधानिक संस्था है वो harmoniously उस मामले को decide करे अब फिर ये मामला लंबित है हाई कोट में अगर स्पीकर साब जो उन्होंने पहले अपना विउ रखा है कि हाई कोट में मामला लंबित होने की बएसे मुझे नहीं सुनना चाहिए है आगे की कारवाई को बढ़ाना नहीं चाहिए अब लगता है क्योंकि यह मामला एक constitutional issue बन गया है प्रशन बन गया है कि क्या सम्मेधानिक सहस्ता को high quote इस परकार से निर्देश दे सकता है तो मुझे मेरा यह personal मत है कि माननी speakers आपको अपने थोड़ा और इंतजार करके